जम्बूद्वीप हस्तिनापुर में परम पूज्य गणनी प्रमुख श्री ज्ञानमती माता जी के संघस्थ शिष्य ब्रह्मचारी राजेश जैन की भव्य Kshullak diksha पूज्य माता जी की सदप्रेरणा द्वारा परम पूज्य धर्मालंकार आचार्य श्री रैण सागर जी महाराज के करकमलों से वैशाख शुक्ला पूर्णिमा 14 मई 2014 को शास्त्रोक्त विधि विधान पूर्वक संपन्न हुई। दीक्षार्थी को क्षुल्लक श्री प्रशांत सागर महाराज नाम प्रदान किया गया।
सिद्धैया नाणम्य दंसणमिया सिद्धे सिरसाणमंसामि इच्छामि भन्ते सिद्धवत्तिका सगो तसालोच्यम सम्मणाण सम्मदंसण सम्मचारित जुत्ताणम अट्टवीय कम्मे प्रमुखाणम अट्ठगुण संपन्नाणम उड्डलोय मध्यमी पैठ्याणम तव सिद्धाणम नय सिद्धाणम संजम सिद्धाणम चरित्र सिद्धाणम अतीताणागत वर्तमान कालत्य सिद्धाणम।
आप देख रहे हैं इसी समारोह के प्रमुख अंश।
आचार्य शांति सागर महाराज की परंपरा में आपको ध्यान देना है कि गेरवे वस्त्र क्षुल्लक को, ऐलक को दिए जाते हैं और दसवीं प्रतिमाधारी जैसे आपके सामने रविंद्र कीर्ति स्वामी जी हैं, तो उनको भी जो गृह विरत होते हैं सप्तम प्रतिमा के बाद उन सबको गेरुए वस्त्र प्रदान किए जाते हैं। उसी श्रृंखला में इन्हें क्षुल्लक बनाने के लिए राजेश जी को भी यहाँ आचार्य श्री रण सागर महाराज के द्वारा गेरुए वस्त्रों से अलंकृत किया गया है। अब इनकी क्रियाएं प्रारंभ होंगी। पिच्छिका प्रदान की। अब शास्त्र, पहले शास्त्र द्वादशांग श्रुताय नमः। इदम ज्ञानोपकरणम ग्रहण ग्रहण स्वाहा। हाँ रखो, खाली हैं। पहला कमंडल आपको देने का सौभाग्य प्राप्त हो रहा है। ओम नमो अरहंताणम भो प्रशांत सारक सागर क्षुल्लक रत्नत्रय पवित्री करणांगाय बाह्याभ्यंतर मल शुद्धाय नमः। इदम शौचोपकरणम कमंडलुम ग्रहण ग्रहण स्वाहा। रखिए।
ये अनादि निधन व्यवस्था है, इस बात को आप ध्यान में रखें। श्री गौतम स्वामी की जो वाणी है, साक्षात भगवान महावीर के समोसरण में उन्होंने जो भी कहा और जो भी उनके शब्द आज हमारे लिए उपलब्ध हैं, चैत्य भक्ति, पाक्षिक प्रतिक्रमण, दैशिक प्रतिक्रमण और श्रावक प्रतिक्रमण, ये श्लोक उनके श्रावक प्रतिक्रमण में ग्यारह प्रतिमाओं के लक्षण श्री गौतम स्वामी द्वारा रचित श्रावक प्रतिक्रमण में आया है, पाया गया है। इसलिए ये ग्यारह प्रतिमाओं के व्रत और उनका लक्षण ये सामान्य आचार्यों द्वारा कथित नहीं है, गौतम स्वामी के मुख से निकले हुए हैं। हमने प्रथमान योग का अध्ययन किया, शास्त्रों में पाया कि विदेह क्षेत्र में अनादिकालीन धर्म चल रहा है, अनादिकाल से धर्म चल रहा है, अनंत काल तक चलता रहेगा। कौन सा धर्म? जैन धर्म, सार्वभौम धर्म, अनादिकाल से चला आ रहा है, चलता रहेगा। भरत और ऐरावत क्षेत्र में काल दोष से भोग भूमि जब यहाँ होती है और छठा काल आता है तो धर्म नहीं रहता है, चतुर्थ काल और पंचम काल में रहता है, तो वहीं के अनुसार रहता है। ये ध्यान रखना। भगवान ऋषभदेव ने विदेह क्षेत्र की व्यवस्था को अपने अवधिक ज्ञान से जानकर गृहस्थाश्रम में पूरी व्यवस्था यहाँ पर कर्मभूमि की आदि में अयोध्या में लागू की थी। वही परंपरा आज चली आ रही है। मैं आपको विशेष बात बताऊं, भगवान ऋषभदेव ने अपने छठे भव पूर्व Kshullak diksha ली थी। भगवान ऋषभदेव के जीव ने छठे ऋषभदेव होने के छठे भव पूर्व Kshullak diksha ली थी, समझे? तो एक Kshullak diksha की परंपरा भी अनादि है, अनंत है। Kshullak diksha का अर्थ है लघु दीक्षा, छोटी दीक्षा। इसका मतलब ये नहीं है कि ये कोई कपोल कल्पित या कल्पना मात्र, साधना मात्र है। अनादि परंपरा से चली आ रही है। इसलिए आज के युग में हम और आप भाग्यशाली हैं जो गौतम स्वामी के मुख से निकले हुए शब्द, उनकी रचनाएं, उनकी कृतियां आज हमारे पास मौजूद हैं, विद्यमान हैं। गौतम स्वामी की गौतम गणधर वाणी के नाम से मैंने उनका कुछ संकलन भी किया है। आप लोगों को शीघ्र ही वो देखने को, सुनने को मिलेंगी। और हमारे साधुगण, हम लोग और आप लोग उसे पढ़ भी रहे हैं, लेकिन जानते नहीं, मानते नहीं, समझते नहीं हैं कि गौतम स्वामी की ये वाणी है। चैत्य भक्ति, श्रावक प्रतिक्रमण, जिसमें ग्यारह प्रतिमाओं का वर्णन है, उनके मुख से निकले हुए हैं। तो मैं अभी इतना ही बताऊंगी कि आप लोग जितना भी पारस चैनल के माध्यम से या यहाँ हस्तिनापुर में उपस्थित होकर के जिन्होंने भी यह दीक्षा देखी है, सब भावना भाएं कि हमें एक दिन अपने जीवन में, अपनी मनुष्य पर्याय में अवश्य ही, सबसे पहले तो मैं कहूँगी मुनि बने, बहुत अच्छी बात है, सीधे मुनि बन जाएं, और नहीं तो कम से कम Kshullak diksha लेने का संकल्प अवश्य करें कि हम अपने जीवन में हाथ में पिच्छी लिए बगैर शरीर नहीं छोड़ेंगे। पिच्छी धारण करने का संकल्प करें, Kshullak diksha लेने का संकल्प करें। छुल-, महिलाएं हमारी क्षुल्लिका बनने का, आर्यिका बनने का संकल्प करें। आज आप भावना भाएंगी, संकल्प करेंगी तो इस भाव में न सही, अगले भाव में कभी न कभी आपकी भावना निश्चित ही सफल होगी। देखिए, मैं आपको बताऊं, बिना आहार लिए मोक्ष हो सकता है। इस युग में चतुर्थ काल में भरत चक्रवर्ती ने दीक्षा ली, बिना आहार किए केवल ज्ञान प्राप्त कर लिया अंतर्मुहूर्त में, और केवल ज्ञानी आहार लेते नहीं हैं, तो बिना आहार किए मोक्ष मिल सकता है। भगवान ऋषभदेव ने छः महीने घूमकर आहारचर्या बताई। हम जैसे सामान्य और विशेष विशेष एकल विहारी जिन कल्पी आदि साधुओं के लिए दिनचर्या बताई, लेकिन उन्हीं के पुत्र भरत चक्रवर्ती ने बिना आहार के मोक्ष प्राप्त कर लिया। बाहुबली ने दीक्षा ली, एक वर्ष का योग ले लिया और योग पूरा हुआ कि उन्हें केवल ज्ञान हो गया, तो बिना आहार के भी मोक्ष प्राप्त किया। लेकिन बिना दीक्षा के, बिना पिच्छी लिए आज तक किसी ने भी मोक्ष नहीं प्राप्त किया है। जैन परंपरा के अनुसार, दिगंबर जैन परंपरा के अनुसार बिना पिच्छी कमंडलू लिए, बिना जैनेश्वरी दीक्षा लिए आज तक किसी ने मोक्ष प्राप्त न किया है, न करेंगे और न करते हैं। ये अकाट नियम है। इसलिए मैं तो कहूँगी आप सब लोग आज इस दीक्षा के दृश्य को देखकर आज ब्रह्मचारी राजेश जी प्रशांत सागर क्षुल्लक बन गए।
उन्होंने अपने भरे पूरे परिवार को छोड़ा है, माता पिता भाई बहन, अपनी धर्मपत्नी, अपने पुत्र पौत्र पुत्री नाती पोते सबको त्याग करके, और इस प्रकार से तो ये मार्ग आपके लिए प्रशस्त दिखा रहे हैं। ये दीक्षा दिखाने का मतलब क्या है? कमरे के अंदर भी दीक्षा हो सकती है, बिना आपको बुलाए भी दीक्षा हो जाती है, और होती है और हुई है। लेकिन ये दीक्षा दिखाने का मतलब यही है आपको कि आप लोग भी भावना भाएं कि ये नियम नहीं कि बाल ब्रह्मचारी दीक्षा लेंगे। बाल ब्रह्मचारी हमारे जैसे हो दीक्षा ले तो बहुत अच्छी बात है, आचार्य रेणु सागर जैसे, और नहीं तो गृहस्थाश्रम में प्रवेश करके भी छोड़कर दीक्षा ली जाती है। मेरी माता ने, मेरी जन्मदात्री माँ ने भी तेरह संतान को जन्म देकर सबका लालन पालन करके और सब कुछ गृहस्थाश्रम में करके पुनः उन्होंने अपनी अट्ठावन वर्ष की उम्र में आर्यिका दीक्षा ली और यहीं हस्तिनापुर में ही रही हैं, सबने देखा है। ऐसे बहुत से उदाहरण हैं आज हमारे सामने। अनुकंपा सागर जी महाराज बैठे हुए हैं। अभी इनका परिवार आया, इनकी पत्नी आई, पुत्रियां आई, पुत्र वधु आई, पूरा परिवार आया, हरा भरा देखकर मन प्रसन्न हुआ। पूरे हरे भरे परिवार को छोड़कर दीक्षा लेने वाले ऐसे हमारे निसंग भूषण जी बैठे हैं। ये सब जो है पढ़ लिख कर योग्य बन करके भी, और पढ़ने लिखने का ज्ञान का सार, कल मैं धौला पक्ष पंक्ति एक देख रही थी, उसमें आया ज्ञान का फल चारित्र है। ज्ञान का फल क्या है? ज्ञान का फल है चारित्र। चारित्र के बिना वो फल नहीं मिला, अधूरा है। तो भव्यात्माओं, इस प्रकार से इस दीक्षा के मंगल अवसर पर आप सब लोग दीक्षा की भावना अवश्य भाएं और कम से कम आज के दिन कुछ ना कुछ छोटे से छोटा भी नियम ले लें। स्वाध्याय करने का नियम ले लें, णमोकार मंत्र की एक माला फेरने का नियम ले लें, जम्बूद्वीप के दर्शन का, सुमेरु पर्वत की वंदना का कोई भी नियम ले लें, लेकिन कोई ना कोई नियम छोटे से छोटा, रात्रि भोजन के त्याग का, महीने में चार दिन रात्रि भोजन के त्याग का, कुछ भी नियम लेना अवश्य ही नियम लेकर के अपने इस मानव जीवन को सार्थक करें। सबके लिए यही मंगल प्रेरणा और सबके लिए यही मंगल आशीर्वाद है।
ऐसा सौभाग्य बहुत कम मिल पाता है जब ऐसा समागम हो और जैनत्व की दीक्षा दी जा रही हो। मन में भाव अवश्य बनते हैं। और माता जी ने जो बात आज कही कि एक बार अवश्य भाएं कि बगैर बगैर पीछे हमें इस जीवन को नहीं छोड़ना है। एकदम भाव ऐसे मन में आते हैं कि हम देर क्यों करें, लेकिन शायद कुछ अपने पारिवारिक बंधनों के कारण हम बहुत बार ऐसा डिसीजन नहीं ले पाते, लेकिन भाव बहुत सुंदर बनते हैं। और ये चरणों में वंदन करता हूँ माता श्री कि मुझे भी एक दिन ऐसा भाव बने और पीची के साथ ही यहाँ से विहार करने का मौका मिले। जैन धर्म अपने आप में एक संपूर्ण संस्कार विधि है जिसका हम पालन करते हैं और उसके पालन से जीवन का कोई ऐसा सुख नहीं जिससे हम वंचित रह जाएं। सुख मात्र कुछ उपलब्धों को प्राप्त कर लेना नहीं है, आत्मा का सुख ही सबसे बड़ा सुख होता है। यहाँ इतने साधु विराजमान हैं, उनके सामने मैं बोलता हुआ बहुत अच्छा नहीं लगता, लेकिन एक बात अवश्य कहना चाहता हूँ कि वो भाग्यशाली होते हैं जिनको ऐसे दर्शन मिलते हैं, ऐसा वात्सल्य मिलता है, ऐसी भावना सुनने को मिलती है। सबके चरणों में सत सत वंदन करता हूँ, वंदन करता हूँ।
आज का दिवस अत्यंत पुनीत है क्योंकि आज Kshullak प्रशांत सागर जी की दीक्षा जम्बूद्वीप की पावन स्थली पर हुई। किसी भी श्रावक में दीक्षा के भाव अचानक नहीं होते हैं, बहुत लंबे पुण्य के उदय से और निरंतर भावना भाने से ही यह योग बनता है कि व्यक्ति के दीक्षा संपन्न हो। मुझे याद है सन 1981, 82 और 83 के वो दिन जब मैं स्वयं सलावा ग्राम में रहता था, उस समय मंदिर की व्यवस्थाओं, साधर्मी बंधुओं के वात्सल्य के भाव को बढ़ाने में सदैव अग्रणी भूमिका उस समय के राजेश जी और आज के Kshullak प्रशांत सागर जी निभाते रहे। मैं आज Kshullak diksha के पावन अवसर पर उनके उज्जवल भविष्य और अंगीकार किए गए व्रतों की सफलता की मंगल कामना करता हूं और यह आशा करता हूं कि पारस चैनल के माध्यम से पूरे देश में जो हमारे भक्तगण यह दृश्य देख रहे हैं, उन्होंने दीक्षा के प्रसंग को पूरा देखा है। देश की तमाम समस्याएं बहुत सारी कोशिश करने के बाद भी जो नैतिक स्तर है वो ऊंचा नहीं उठ पा रहा, उसका एक ही इलाज है कि हम सब इस प्रकार के कार्यक्रमों की अनुमोदना करें और स्वयं भी आज के इस दिवस पर कुछ न कुछ संयम की ओर बढ़ने का संकल्प करें, तभी राष्ट्र का, समाज का, देश का, धर्म का कल्याण हो सकता है। केवल बात करने से कुछ नहीं होता। इसी भावना के साथ मैं एक बार पुनः उनके मंगल और निरंतर वृद्धिमान व्रतों की कामना करते हुए अपनी बात को विराम देता हूँ। जय जिनेन्द्र।
वैराग्य एक ऐसी चीज है, वैराग्य में मा भयम, वैराग्य एक ऐसी चीज होती है उसमें किसी प्रकार का भय नहीं होता है। जीवन में वैराग्य, जीवन के किसी भी पल में वैराग्य उपज सकता है। संसार में रह कर प्राणी संसार को तज सकता है। जीवन के किसी भी पल में वैराग्य उपज सकता है। संसार में रह कर प्राणी संसार को तज सकता है। कहीं दर्पण देख विरक्ति, कहीं मृत के देख वैरागी, वो पूर्व जन्म का त्यागी। जीवन के किसी भी पल में वैराग्य उपज सकता है। यही वैराग्य। जीवन में ज्ञान कम हो, परमात्मा प्रकाशक में आचार्य योगेंद्र देव लिखते हैं, जीवन में ज्ञान कम हो कोई बात नहीं, अगर वैराग्य अधिक है तो वो वैराग्य आपको मोक्ष के मंजिल तक ले जाएगा। हैं? ज्ञान के साथ वैराग्य होना, कोरा ज्ञान नहीं, जिस ज्ञान से संसार से भोगों से विरक्त होकर के जो आत्मा मोक्ष मार्ग में लग जाता है उसी को जीवन में सच्चा वैराग्य कहा गया है, वही ज्ञान कहा है। इसलिए इस पावन भूमि पर आप लोगों ने उस दीक्षा का दृश्य देखा, वैराग्य में दृश्य देखा, और हमारे प्रथम पट्टाचार्य आचार्य भीर सागर जी महाराज और उनकी प्रथम गणिनी ज्ञानमती माता जी, जो आज पूरे विश्व के अंदर उनका एक नाम है। इतने ग्रंथ जिन्होंने लिखे, ज्ञान का क्षुपशम अद्वितीय है। मुझे तो ऐसा लगता है कि उन्होंने पूर्व जन्म में ऐसा खूब दान दिया था, अभय दान दिया था कि जो आज सरस्वती की पुत्री आज हमारे सामने विराजमान है। तो महानुभाव, क्योंकि समय तो किसी का इंतजार करता नहीं है, हैं? समय किसी का इंतजार, राजा हो या रंक, बालक हो या बालिका, समय किसी का इंतजार नहीं करता है। इसलिए इस मनुष्य जन्म को प्राप्त करके सार्थक करने का प्रयास करो। ये जीवन अनमोल है, फिर मिलेगा या नहीं मिलेगा किसने देखा है।
हैं? ऐसे मनुष्य जीवन को प्राप्त करके आत्मा की साधना करें, आत्मा को परमात्मा बनाने का प्रयास करें। ये कार्यक्रम, ये दीक्षा का कार्यक्रम आप लोगों ने देखा, हमारे जीवन में भी ऐसा वैराग्य के भाव और हम भी उस मोक्ष मार्ग पे लगे, यही मनुष्य जीवन की सार्थकता है। बोलिए महावीर भगवान की।